ओके गाइस, तो गाइस welcome back. तो गाइस आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे पिछले वीडियो में कमेंट किया था कि फौजी के अंदर कौन सी कार आएगी उसके बारे में कुछ डिटेल में बताओ, या फिर फौजी में कार आएगी या नहीं आएगी उसके बारे में हमें जवाब दो। वही गाइस फौजी गेम को लेकर के मल्टीप्लेयर का जो भी एक अपडेट निकल के आया है तो मैं आपको उसके बारे में भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। और आप सबने मेरे पिछले वीडियो में बहुत सारे कमेंट किए थे तो मैं आप सभी लोग के कमेंट का रिप्लाई भी इसी वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले आप लोग हमारे इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को भी दबा देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं फौजी गेम की कार के बारे में। यहाँ पर देवोमोय गेमिंग का एक कमेंट था कि फौजी में कार और बाइक होगा कि नहीं होगा। तो गाइस फौजी गेम के अंदर आप लोग को कुछ इस तरह की व्हीकल देखने को मिल जाएगी जो कि आप लोग यहाँ पर वीडियो में देख सकते हो, और इसके अलावा बाइक्स भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन अभी बाइक की लीक्स मतलब कि निकल के सामने नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर आप लोग कार के बारे में यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह की होगी। यहाँ पर कॉमेंट है प्रिया हेल्डियर का और इनका कॉमेंट है कि फीमेल कैरेक्टर आएगा फौजी में या नहीं। तो यहाँ पर फीमेल कैरेक्टर फौजी में अभी आएगा या नहीं आएगा इसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है। फिलहाल तो फौजी का अपडेट कब आएगा उसी का हम लोग सब इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे फौजी का अपडेट आएगा वैसे वैसे सारी न्यूज़ निकलते जाएगी और हमको इन्फॉर्मेशन मिलती जाएगी। ओनली गेम प्ले का यहाँ पर कमेंट है कि फौजी के अंदर क्या पेट होगा। तो गाइस फ्री फायर के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि उसके अंदर पेट होता है, तो फौजी के अंदर पेट होगा कि नहीं होगा ये पूछा है ओनली गेम प्ले ने। तो मेरे हिसाब से शायद 80% फौजी के अंदर पेट नहीं होगा। वेल आपको क्या लगता है आप लोग इसके बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बिग ड्रीम गज्जर का यहाँ पर कमेंट है कि भाई पबजी लाइट इंडिया वर्जन में आएगा या नहीं आएगा। तो ऐसे में तो पबजी लाइट का आने का मतलब कोई चांस बनता ही नहीं है, क्योंकि पहले अगर पबजी मोबाइल इंडिया आ जाती है तो फिर उसके बाद शायद ऐसा हो सकता है कि पबजी लाइट इंडिया बनाकर भी उसको भी इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा। लेकिन पबजी मोबाइल इंडिया जब तक नहीं आती है तब तक पबजी लाइट भी इंडिया में नहीं आ पाएगी। रॉयल इकारा फिल्म्स का यहाँ पर कमेंट है कि क्या पबजी मोबाइल इंडिया में अब कभी वापस नहीं आएगी क्या। तो यहाँ पर अभी गवर्नमेंट और जो पबजी कॉर्पोरेशन वाले हैं उनकी लगातार मतलब की बात चल रही है, लेकिन इंडिया की गवर्नमेंट पबजी कॉर्पोरेशन को कहीं से भी हरी झंडी नहीं दे रही है और पबजी इंडिया ऑफिशियल को इंडिया में लॉन्च होने का वापस मौका नहीं दे रही है। लेकिन फिलहाल आगे क्या होता है वो तो हमको बाद में ही पता चलेगा, क्योंकि अभी खबरें ऐसी आ रही हैं कि मार्च में पबजी मोबाइल इंडिया वापस आ सकता है। यहाँ पर रॉबिन यादव का कमेंट है कि क्या लगता है कि फौजी के 5 मिलियन डाउनलोड हो गए हैं और आगे चलकर क्या ज़्यादा होंगे। तो ये तो डिपेंड करेगा फौजी के आने वाले अपडेट पर। अगर फौजी का अपडेट अच्छा आता है और लोगों को पसंद आता है तो 5 से 50 मिलियन भी हो जाएंगे, और अगर फौजी का आने वाला अपडेट मतलब कि सही नहीं आता है और शायद अपडेट आने में और टाइम लगता है तो मेरे हिसाब से 5 के ये 2.5 मिलियन भी हो जाएंगे, और उसके बाद धीरे धीरे करके बहुत सारे लोग इस गेम को अनइंस्टॉल या फिर डिलीट करना शुरू कर देंगे।
दिलीप नरजारी का यहाँ पर कमेंट है कि फौजी सोलो गेम है क्या? फिलहाल तो मेरे भाई ये फौजी सोलो ही गेम है, क्योंकि इसके अंदर मुक्के के अलावा और कुछ सिस्टम है नहीं, बस मुक्का मारते रहो मुक्का मारते रहो, तो अभी तो सोलो ही गेम है ये। निशांत तिवारी का यहाँ पर कमेंट है कि फौजी का टीडीएम मोड कब आएगा? तो मेरे भाई फिलहाल मैं आपको सच सच बता दूं तो मुझे क्या ये एनकोर गेम्स वालों को खुद को नहीं पता है कि आखिर फौजी के टीडीएम का अपडेट आखिर किस डेट को कंफर्म आएगा। शालिनी राणा का यहाँ पर कमेंट है कि भाई फौजी में इमोट होंगे या नहीं प्लीज़ बताओ। तो इमोट तो हो सकते हैं, लेकिन अभी आगे अपडेट आएगा तो उसके बाद ही पता चलेगा कि इमोट इसमें होंगे कि नहीं होंगे। लेकिन मुझे लगता है कि पचास टका तो इमोट होंगे ही, क्योंकि आजकल हर एक गेम के अंदर इमोट तो होते ही हैं, तो इस गेम के अंदर भी इमोट होना ही चाहिए। गेमर्स गेमिंग 2.0 का कमेंट है कि क्या भाई हम सीओडी गेम को पबजी से कंपेयर कर सकते हैं? सीओडी और पबजी दोस्तों इन दोनों का जो मतलब के लॉन्चर है टेंसेंट, दोनों एक ही कंपनी है, तो इन दोनों कंपनी को तुम कंपेयर करो या ना करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। दोनों का मतलब कि जो प्रोड्यूसर है जो लॉन्चर है दोनों एक ही कंपनियां हैं, भले दोनों गेमों को अलग अलग कंपनियों ने बनाया हो, लेकिन इन कंपनियों को प्रोड्यूस करने वाला टेंसेंट ही है। लेकिन अगर यहाँ पर हम लोग पबजी को और सीओडी को कंपेयर करते हैं तो मेरे हिसाब से लोग पबजी को ज़्यादा पसंद करेंगे। कुणाल नोटानी का यहाँ पर कमेंट है कि भाई कुछ अपडेट नहीं आया है अभी तक, अब तो मन भी नहीं करता है खेलने का। मेरे भाई आपका भी यही हाल है, हमारा भी यही हाल है। सभी जो भी फौजी लवर्स हैं जिनके मोबाइल में फौजी गेम है वो लोग रोज़ चेक करते हैं भाई अपडेट आया या नहीं आया। मैं खुद दिन में दस बार चेक करता हूँ कोई अपडेट तो नहीं आ गया, फटाफट देखता हूँ अगर कोई आ जाए तो मैं उस पर वीडियो बनाऊँ, आपको इन्फॉर्मेशन दूँ क्या आया क्या नहीं आया। लेकिन फौजी का कोई अपडेट नहीं आ रहा है। तो मेरे भाई आपका जो हाल है वो सभी का हाल है, लेकिन फिर भी उम्मीद करते हैं कि आने वाले अपडेट में फौजी वाले कुछ अच्छा ही अपडेट लाएंगे। यहाँ पर कमेंट है प्रो बॉय गेमर का, इनका कहना यह कि फौजी आईओएस के अंदर यानी कि आईफोन के अंदर कब आएगी, कब आईओएस के प्लेटफॉर्म पे आएगी। तो मेरे भाई अभी ये फौजी गेम जो है मोबाइल के लिए ही स्पेशली मतलब बहुत बढ़िया साबित नहीं हो पाई है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे लैग का इशू हो रहा है, सर्वर का इशू हो रहा है, किसी को डेटा का इशू हो रहा है, तो इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है। और एप्पल के अंदर मतलब कि आईओएस के अंदर प्लेटफॉर्म में आना कोई गेम को, उसके लिए उस गेम के अंदर बहुत सारी इंप्रूवमेंट होनी चाहिए और बहुत अच्छा मतलब कि उसके अंदर ग्राफिक्स और जो भी मतलब कि डेटा होता है उसको अच्छे से मेंटेन करना पड़ता है। तो फिलहाल तो अभी जो गेम चल रहा है हमारा एंड्रॉयड के लिए चल रहा है, लेकिन अगर ये गेम अच्छा चला, इसके अंदर अच्छे अपडेट आएंगे तो ये आईफोन के प्लेटफॉर्म पर भी आ जाएगा। छोटा भीम गेमर्स का यहाँ पर कमेंट कि भाई फौजी के अपडेट का कंफर्म डेट बताओ। तो गाइस फौजी का कोई अभी कंफर्म डेट नहीं है क्योंकि इसके प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है, तो अभी कोई कंफर्म डेट नहीं आई है कि आखिर फौजी का टीडीएम या फिर क्लासिक का अपडेट कब आएगा, लेकिन जब भी आएगा आपको हमारे इस चैनल पर सबसे पहले जानकारी मिल जाएगी। तो गाइस मेरे पिछले वीडियो में मुझको बहुत सारी कमेंट आई थी, लेकिन मैं सभी कमेंट्स को मेरे इस वीडियो पर नहीं दिखा सकता हूं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
तो मैंने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट थी और कुछ डबल डबल मतलब मतलब कि दो चार बंदों ने एक ही सवाल किया था, तो मैंने उनमें से एक का कमेंट यहाँ पर आपको दिखा दिया है और उसका सवाल का जवाब भी दे दिया है। अब हम लोग बात करते हैं फौजी के मल्टीप्लेयर ऑप्शन के बारे में और ऑनलाइन गेम के बारे में। तो दोस्तों टिकेश वैष्णव जो कि इस फौजी गेम के डेवलपर पे मतलब के काम कर रहे हैं, इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, तो उनकी तरफ से न्यूज़ निकल के आई है। तो उनका ये जो प्रोजेक्ट है फौजी का, वो जो ऑनलाइन का पूरा प्रोजेक्ट रेडी हो चुका है और उन्होंने आगे और उन्होंने अपने प्रोजेक्ट को आगे फौजी की टीम को भेज दिया है। अब अगर फौजी के ऑनर और फौजी की टीम टिकेश वैष्णव के उस प्रोजेक्ट को अगर अच्छा मानती है और सही लगता है उनको, तो वो लोग जल्दी उस प्रोजेक्ट को faug game के अंदर डाल देंगे और जल्दी हम लोग को इस गेम के अंदर अपडेट देखने को मिलेगा। अब ये दोस्तों अपडेट जो है वो टीडीएम में हो सकता है, क्लासिक में हो सकता है, या फिर हमें बैटल मोड डायरेक्ट देखने को मिल सकता है, या फिर हमें डायरेक्ट मल्टीप्लेयर का ऑप्शन faug game के अंदर मिल सकता है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना। और आप लोग हमारे इस वीडियो को, आप लोग कौन से सिटी, कौन से शहर या फिर कौन से गांव से आप लोग देखते हो, ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।